अभी फ़िलहाल आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि मेरे पास कुछ Redmi और कुछ MI और कुछ Poco के डिवाइसेज हैं जो कि काफ़ी लेटेस्ट है और इनके बारे में आपको पता भी होगा। लेकिन कुछ ऐसे भी डिवाइसेज हैं Redmi, MI और Poco के जिनको MIUI 13 के अपडेट के बाद आगे आने वाले कोई भी अपडेट नहीं मिलने वाला है। जी हाँ, उन्हें धक्के मार के जो भाई बाहर निकाल दिया गया है कि अब हम आपको कभी भी अपडेट नहीं देंगे MIUI 13 के आने वाले। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि कौन से ऐसे Redmi और MI के डिवाइस होने वाले हैं जिनको MIUI 13 के बाद कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आप एक Redmi, MI या Poco device के ओल्ड यूजर्स हैं, काफ़ी टाइम से यूज करते हुए आ रहे हैं, तो आज की इस वीडियो को वॉच करने के बाद पता चल जाएगा कि क्या आपको अपडेट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। और ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होने वाली है अगर आप पुराने डिवाइस के यूजर्स हो तो। लेकिन आपने कुछ नया डिवाइस परचेस किया जो कि हाल फिलहाल में लॉन्च हुए थे करीब एक साल पहले या अभी हाल फिलहाल में लॉन्च हुए हैं, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपडेट मिलेगा। जैसे कि हमारे पास ये है Redmi का नोट 11, ये तो भाई अभी लॉन्च ही हुआ है जिसको तो अपडेट मिलने वाला है। ये हमारा Redmi का नोट 10 प्रो, ये पिछले साल लॉन्च हुआ था तो इसे भी अपडेट हमें मिलने वाला है, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। साथ साथ हमारा आता है Poco का M2 Pro, साथ साथ Poco X2, तो ये सब है जो कुछ टाइम पहले लॉन्च हुए थे, ज़्यादा देर नहीं हुआ है इन्हें लॉन्च हुए हुए, तो इन्हें अपडेट मिलेगा। लेकिन कुछ, कुछ ऐसे भी डिवाइसेज हैं जो कि भाई काफ़ी टाइम पहले लॉन्च हुए थे, तो भाई उनके लिए यहाँ पे अपडेट का है जो दरवाज़ा वो बंद किया जाने वाला है, जिसकी वजह से आपको कोई भी लेटेस्ट सॉफ्टवेयर का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए देखते हैं कि वो कौन-कौन से डिवाइसेज हैं जो कि यहाँ पे ख़त्म होने वाले हैं। तो यहाँ पे आप एक पोस्ट देख सकते हो जिसके हेडलाइन में आपको दिखाई देता है MIUI 13.5 update won't come to your device if your device latest update watch this. यानी आपका लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अगर ये वाला है जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया है तो उन्हें भाई 13.5 का अपडेट नहीं मिलेगा। तो आप चाहो तो इन आर्टिकल को पढ़ सकते हो वीडियो को रोक के। लेकिन अगर हम बात करें कि भाई कैसे एग्जाम्पल के रूप में अगर इसे समझना हो तो जितने भी Redmi के Note 8 सीरीज के आसपास के जो डिवाइसेज लॉन्च हुए ना, उन सभी को तो 13 का अपडेट मिल जाएगा। लेकिन अगर ऐसे डिवाइसेज है जिनको 13 का अपडेट तो मिलता है लेकिन ओनली ऑन एंड्रॉयड 11 मिलता है, ना कि एंड्रॉयड 12, तो उन्हें नेक्स्ट टाइम का जो अपडेट होगा 13.5 वो देखने को नहीं मिलेगा। क्योंकि जब भी कोई MIUI का अपडेट आता है तो पहले 11 आता है, फिर 11.5 आता है, 12 आता है, 12.5 आता है, सेम उसी तरीके से 13 आएगा, 13.5 आएगा। लेकिन अगर आपका पुराना डिवाइस है उसे अगर 13 का अपडेट मिला लेकिन एंड्रॉयड 11 पे मिला ना कि एंड्रॉयड 12 पे, तो उनको है भाई 13.5 का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई डिवाइस के नाम रखे गए हैं जो कि हमारा Mi 9, Mi 9 SE, Mi 9 Lite, Mi 9 Pro, उसके बाद Mi ninety, Mi ninety Pro जो कि इंडिया में के ट्वेंटी के नाम से है। उसके बाद M I C C nine, M I C C nine mint edition जो है, K twenty, K twenty pro, K twenty pro premium edition, Redmi note eight, Redmi note eight T, Redmi note eight pro, Redmi nine A, nine A T, nine I, nine C और Poco सी थ्री और सी थर्टी वन। तो ये जितने भी डिवाइसेज हैं ना काफ़ी टाइम पहले लॉन्च हुए थे, जो कि इनके Xiaomi का जो पॉलिसी है उसके हिसाब से इन्हें अपडेट मिल चुका है। और अब कोई भी एंड्रॉयड का बिग अपडेट देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि 9 से 10, 10 से 11 आया, अब 11 से 12 ये लोग नहीं जाएंगे, जिसकी वजह से इन्हें 13 का तो अपडेट मिल जाएगा। ये तो कंफर्म है, लेट मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा पीछे मिलेगा अपडेट, वो बात अलग है। लेकिन 13 के बाद कोई भी आपको 13 से आगे जो अपडेट आने वाला है ना 13.5 का, वो अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद आपको वहीं पे रहना पड़ेगा या आपको डिवाइस के अंदर कस्टम रोम वगैरह डालना पड़ेगा या फिर आपको डिवाइस को चेंज करना पड़ेगा अगर आप न्यू अपडेट सॉफ्टवेयर करना चाहते हो तो, क्योंकि इसके बाद कोई भी अपडेट यहाँ पे देखने को नहीं मिलने वाला। और जो डिवाइस Redmi के नोट 8 के पहले के लॉन्च हुए हुए हैं, जैसे कि Redmi का नोट 7, 7 प्रो या Redmi 7, 7A, 7 के पहले के जो भी डिवाइसेज आ जाते हैं ना, उनको भाई MIUI 13 का भी अपडेट यहाँ पे नहीं मिलने वाला, क्योंकि उनकी पॉलिसी जो है रूल रेगुलेशन वो ख़त्म हो गया है पहले ही। तो Redmi के Note 8 के टाइम पे जितने भी डिवाइसेज लॉन्च हुए या इसके बाद वाले, उन सभी को MIUI 13 का अपडेट मिलेगा। लेकिन वही बात है ना कि आपको एंड्रॉयड 11 मिलेगा ना कि एंड्रॉयड 12, जिसकी वजह से आपको 13.5 देखने को नहीं मिलेगा। और अभी एक और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आया है जिससे ये पता चल रहा है कि जो Redmi का Note 8 है इसका इंटरनल टेस्टिंग शुरू हो चुका है MIUI 13 का, यानी जल्द ही MIUI 13 Redmi के Note 8 डिवाइस को देखने को मिलेगा। और redmi note 8 और redmi note 8 Pro एक साथ ही लॉन्च हुए थे, एक ही टाइम के हैं, तो दोनों के लिए सेम रूल लागू होता है। तो redmi note 8 Pro को भी भाई MIUI 13 देखने को मिलेगा, लेकिन ये जो MIUI 13 आएगा ये हमारा होगा एंड्रॉयड 11 का, ना कि एंड्रॉयड 12 का। जैसे कि आप यहाँ पे इमेज में देख सकते हो, ये है जो कोड वगैरह से पता चला है जो कि इंटरनल टेस्टिंग चल रहा है। तो यहाँ पे बेस्ट दिखाई दे रहा है एंड्रॉयड 11.0, यहाँ पे MIUI वर्जन जो कि बीटा का है और ये 13 का टैग लगा हुआ है। यहाँ पे कोड नेम लिखा हुआ है डिवाइस का जो कि हमारा redmi note 8 है। तो भाई इसे जल्दी 13 मिलेगा, लेकिन एंड्रॉयड 11 तो जो 13.5 आएगा इन फ्यूचर वो आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि चाइना में जितने भी डिवाइसेज हैं ना उनका अगर परसेंटेज निकालें ना तो 60 प्लस परसेंटेज डिवाइसेज को जो MIUI 13 मिल चुका है, इसलिए वहाँ पे तैयारी शुरू हो चुकी है MIUI 13.5 के वर्जन की, जबकि इंडिया में तो भाई अभी तक मिला ही नहीं है। बट ये जो इन्फॉर्मेशन है ना काफ़ी हद तक है जो सही और 100% एक्यूरेट होने वाला है, क्योंकि Xiaomi भाई ऑफिशियली कोई भी स्टेटमेंट नहीं देता है, बस हमें इन्फॉर्मेशन से ही पता चलता है जो कि इधर उधर से देखने को मिलता है, कई जगहों से ढूंढना पड़ता है। तो इस साइड से हमें ये इन्फॉर्मेशन पता चला है जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। अब आप वीडियो में ये कमेंट करके बताना कि भाई आपके पास कौन सा डिवाइस है और वो कितना पुराना है, क्या लगता है कि इस पॉलिसी के बाहर आपका डिवाइस आता है या इस पॉलिसी के अंदर आता है? अगर भाई बाहर आता है, नया डिवाइस है तो आपको 13.5 भी मिलेगा, एंड्रॉयड 12 भी मिलेगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपके मन में डाउट आते हैं कि भाई जो अभी फिलहाल नए डिवाइसेज लॉन्च हो रहे हैं जैसे कि Redmi का Note 11, 11 Pro, Pro Plus वगैरह, ये सभी एंड्रॉयड 11 पे ही लॉन्च किए जा रहे हैं, तो क्या इन्हें भी 13.5 नहीं मिलेगा? तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग पे ही बताया भाई, जितने भी नए डिवाइसेज हैं ना उनके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उन सभी को अपडेट मिलेगा, चाहे वो एंड्रॉयड 11 पे लॉन्च हुए हो या एंड्रॉयड 12 पे, क्योंकि इसका एंड्रॉयड 12 जल्द ही देखने को मिलने वाला है। लेकिन जो पुराना है, जो कि पॉलिसी के हिसाब से उनको अपडेट मिल चुका है 9, 11 वगैरह का, उनको अपडेट नहीं मिलेगा। आई होप कि मैंने यहाँ पे आपके डाउट्स क्लियर कर दिए होंगे, जिससे आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आपके डिवाइस के साथ क्या होने वाला है। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब। और मेरा एक और ऑलरेडी जो Custom ROM से रिलेटेड चैनल है, तो अगर आप एक Custom ROM के यूजर्स हो ना तो मेरे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको वीडियो मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय।